अस्सलाम वालेकुम आज हम बनाएँगे चना पुलाव। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और साथ ही दिए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। Ingredients आपके स्क्रीन पर हैं। सबसे पहले एक पैन में लेंगे क्वार्टर कप Oil. फिर उसमें ऐड करेंगे एक अदद मीडियम साइज़ की बारीक कटी हुई प्याज। अब हमें प्याज को गोल्डन करना है। आप देख सकते हैं कि प्याज गोल्डन होना शुरू हो गई है। जैसे ही प्याज गोल्डन होना शुरू हो, आप इसके अंदर दो से तीन टेबलस्पून पानी डाल दें। पानी ऐड करने से प्याज का कलर इक्वली गोल्डन होता है। आप देख सकते हैं प्याज गोल्डन हो चुकी है। अब हम इसमें ऐड करेंगे दो टेबलस्पून जिंजर गार्लिक का पेस्ट। इसको अच्छी तरह से भूनेंगे। फिर ऐड करेंगे साबुत Garam Masala. तीन से चार Tez patta, दो चुटकी Jaiphal Powder, दो अदद दालचीनी, एक टीस्पून ज़ीरा, छः से सात काली मिर्च और पाँच अदद लौंग। इन तमाम चीज़ों को उसमें डाल के अच्छी तरह से भूनेंगे। फिर इसमें ऐड करेंगे दो अदद मीडियम साइज़ के कटे हुए टमाटर। हमें इसे उस वक्त तक पकाना है जब तक कि टमाटर बिल्कुल घुल ना जाए। तीन से चार मिनट पकाने के बाद आप देख सकते हैं कि टमाटर बिल्कुल घुल चुका है। अब इसमें ऐड करेंगे तीन टीस्पून Imli का पल्प, दो अदद हरी मिर्चें। मैंने यहाँ बड़ी वाली हरी मिर्च डाली है, इसकी मिर्ची तेज़ नहीं होती। आधा टीस्पून Haldi, हस्ब ज़ायका नमक। मैंने यहाँ दो टीस्पून नमक ऐड किया है। साथ ही ऐड करेंगे वन टीस्पून Garam Masala Powder. अब तमाम Ingredients को अच्छी तरह से मसाले में भूनेंगे। आप देख सकते हैं मसाला भुन चुका है। अब हम ऐड करेंगे वन एंड हाफ कप चने। मैंने चनों को थोड़ा सा सोडा डालकर छः घंटे के लिए सोक किया और उसके बाद इसको बॉईल कर लिया। ये चने बॉइल्ड हैं। अब हम मसाले को चने के साथ अच्छी तरह से भूनेंगे ताकि चनों के अंदर मसाले का टेस्ट अच्छी तरह से चला जाए। अब हम ऐड करेंगे वन टेबलस्पून दही। दही ऐड करने के बाद इसको अच्छी तरह से चमचा चलाएँ। आप देख सकते हैं कि अच्छी तरह से भुन चुका है। अब हम इसमें ऐड करेंगे वन एंड हाफ कप चावल। मैंने चावलों को अच्छी तरह से धोकर आधे घंटे के लिए सोक करके रखा था। अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे। मैंने तकरीबन 500 से 600 ml पानी ऐड किया है।
आपने पानी थोड़ा थोड़ा करके ऐड करना है। पानी का लेवल चावलों से इतना ऊपर होना चाहिए। इस पॉइंट पे आप नमक चेक कर लें। मुझे नमक कम लगा, इसलिए मैंने वन टीस्पून और ऐड किया है। अब आप देख सकते हैं कि पानी आहिस्ता आहिस्ता ड्राई हो रहा है। आप देख सकते हैं पानी ड्राई होता जा रहा है। पानी तकरीबन ड्राई हो चुका है। अब आप इसको ढकना ढक कर 10 मिनट के लिए दम पे रखें। आँच हल्की कर दें। 10 मिनट हो चुके हैं। अब आप देख सकते हैं कि चना पुलाव हो चुका है तैयार। आप देख सकते हैं चावल बिल्कुल खिले खिले हैं। इसको गरम गरम सर्व करें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और साथ ही दिए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली वीडियोस आपको मिलती रहें।